वक्त रात के करीब साढ़े आठ बजे का था जब ये स्कॉर्पियो जिसे दीप सिद्धू चला रहे थे, जिसका number P B one zero G K seven zero four seven है, आप देख सकते हैं स्कॉर्पियो जो घटना स्थल है, यानी कि जहां पे एक्सीडेंट हुआ था, पुलिस ने इस स्कॉर्पियो को जो डिवाइडर है उसके पास ला के खड़ा कर दिया है रोड क्लियर करने के लिए। तो ये वो स्कॉर्पियो है जिसको दीप चला रहे थे और इस स्कॉर्पियो का दाहिना हिस्सा जो डैमेज हुआ है, सबसे ज़्यादा जो डैमेज हुआ है वो दाहिना हिस्सा डैमेज हुआ है। जाहिर सी बात है कि दीप सिद्धू इस इस स्कॉर्पियो को चला रहे थे और इस स्कॉर्पियो की टक्कर ट्रक के बाएं हिस्से में हुई और ये देखिए दाहिना हिस्सा बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया, कम सौ प्रतिशत डैमेज राइट साइड में हुआ है। और देखिए आप स्टेयरिंग तक अंदर दब गया है, पूरी आधी गाड़ी राइट साइड से करीब करीब ख़त्म सी नज़र आ रही है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक्सीडेंट कितना ख़तरनाक रहा होगा। और इसके बाद पुलिस यहाँ पे पहुँची, पुलिस ने दीप को हॉस्पिटल ले गए और जहाँ पे डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर किया। उनकी दोस्त को इलाज के बाद हॉस्पिटल से छुट्टी दे दी गई। जाहिर है ये एक्सीडेंट बेहद बड़ा था जिसकी गवाही खुद ये गाड़ी दे रही है। और इसमें आप देख सकते हैं पीछे से गाड़ी इंटैक्ट है, लेफ्ट साइड से इंटैक्ट है, राइट साइड का डैमेज ज़बरदस्त है दाहिने हिस्से में। और जाहिर सी बात है यही वजह थी कि जो नुकसान हुआ वो ड्राइविंग सीट पर बैठे दीप सिद्धू को हुआ। अब फॉरेंसिक्स एक्सपर्ट्स रात में आए थे जब हम लोग यहाँ मौजूद थे, उन्होंने तमाम तरह के नमूने लिए हैं, फ़ोटोग्राफ्स लिए हैं, मैपिंग की है इस पूरे इलाके की। ये जानने की कोशिश की जा रही है कि आखिर किन हालातों में ये एक्सीडेंट हुआ, इसकी वजह क्या थी। क्योंकि दीप सिद्धू की दोस्त का बयान ये है कि जब एक्सीडेंट हुआ उस वक्त वो सो रही थी और जब ज़ोरदार आवाज़ हुई तब उनकी अचानक से नींद खुली तो उन्होंने देखा कि गाड़ी लड़ चुकी थी। दीप सिद्धू बुरी हालत में लहूलुहान थे, वो अभी सदमे में हैं। जाहिर है उनके बयान लिए जाएंगे और जांच आगे बढ़ाई जाएगी। कैमरामैन शगुन भारद्वाज के साथ तंसीम हैदर।